दोस्तों जब भी आपके exam में competitive exams में खपत और खर्च वाले सवाल आते हैं तो इन सवालों को आप नहीं कर पाते हैं इनमें आप समय लगा देते हैं तो ऐसा क्यूं होता है क्यूंकि आप इनका सही concept नहीं पढ़े होते हैं और इनमें अपना समय गवा देते हैं ये प्रसन बह करेंगे जहां पर खपत और खर्च के बारे में हम लोग पढ़ेंगे और इनसे related सवालों को भी करेंगे बहुत ही बहतरीन तरीके से सीखेंगे इस topic को क्योंकि percentage का ये कैसा topic है जिसमें बहुत बच्चे फंस जाते हैं ठीक है चलिए शुरू करते हैं इस class को class में जुड़े रहिएगा अंतिम तक देखते हैं यहां पर सवाल में दिया गया है पहले सवाल पढ़ लेते हैं उसके बाद एक concept हम आपको सिखाएंगे उस concept से सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगे करहें डीजल की कीमत 45 रुपे प्रति लीटर से बढ़कर 50 रुपे प्रति लीटर हो जात अभी आप 5 किलो आलू खरीद पा रहे हैं 5 केजी आलू खरीद पा रहे हैं कितने रुपे में मालिजे कि आलू की जो कीमत है वो भी 20 रुपे प्रति केजी है तो 5 किलो जब आलू खरीदेंगे तो आप इसमें कितना खर्च कर रहे हैं अभी खर्च कर रहे हैं आप 100 रुप कीमत होगी अब यहाँ पे आप अगर इसमें 5 केजी ही आलू खरीदना चाहते हैं 5 केजी ही आलू खरीदेंगे तो अब आपको कितना खर्च करना पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ 75 रुपए ही इसमें खर्च करना पड़ेगा यहाँ पे रुपए ही आएगी तो इसके इस पूरे चीज को हम लोग एक फॉर्मूले से डिनोट करते हैं और वो फॉर्मूला क्या है उस फॉर्मूले से सारी चीज़ें हो जाती है उसको जरा समझ लीजे वो फॉर्मूला समझ में आ गया न तो यह सवाल कुछ भी नहीं है आपके लिए खपत ठीक है खपत इस खपत के जगह पर क्या हो सकता है quantity भी हो सकती है यानि कि मात्रा भी हो सकती है तो ब्याय के जगह पर आपका खर्च भी लिखा हो सकता है यहाँ पर क्या लिखा जा सकता है और इस खपत के जगह पर आपका मात्रा भी लिखा जा सकता है क्या लिखा जा सकता है इसके जगह पर आपका मात्रा भी लिखा जा सकता है दोस्तों तो ये बस एक छोटा सा फॉर्मूला है इसी फॉर्मूले से सारे सवाल आपके बन जाता है ब्या कहिए या खर्च कहिए और खपत कहिए या मात्रा कहिए इसी से सारे सवाल बनेंगे अब इसको लगाने का तरीका क्या है ये हमको जरा समझना पड़ेगा देखे जब भी आपको सवाल दिये जाते हैं तो परसेंटेज के फॉर्म में दिये जाते हैं और परसेंटेज से हम उसको रेशियो में ले आते हैं और परसेंटेज से जब हम रेशियो में ले आते हैं तो हमारा सारा काम आसान हो जाता है जैसे सवाल को पढ़िए डीजल की कीमत यानि की प्राइस है ना देखे दोस्तों प्राइस यहाँ पे क्या हुआ price आपका पहले कितना था? 45 रुपए था price जो था वो 45 रुपए था 45 रुपए प्रति लीटर फिर कितना हो गया? 45 से बढ़कर 50 रुपए प्रति लीटर हो गया कह रहा है diesel की खपत को कितना कम करें? अब यहाँ पे खपत कितना कम करें कि ब्याय केवल तो 5 बटे 100 होगा परसेंट का मतलब क्या होता है? परसेंट का मतलब होता है बटे में 100 5 बटे 100 काटेंगे तो 1 बटे 20 आएगा तो 5 परसेंट का मतलब होता है 1 बटे 20 यानि कि इसमें कितना बढ़ाना है हमको 5 परसेंट बढ़ाना है तो सुरू में 20 रहेगा और उस पे 1 की बढ़ेतरी करेंगे यानि की बृद्धी करेंगे तो 21 में होगा आप यानि की 20 क्यों कितना बढ़ाना है 20 से 21 करना है या फिर ऐसे नहीं समझ में आता है तो सीधे ऐसे करिए यहाँ पर क्या बोला है व्याए क्या बोला है व्याए व्याए क्यों क्या करना है 5% बढ़ाना है तो माल देजी कि पहले 100 था और 5% बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा 105 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा हो जाएगा बिल्कुल हो जाएगा ठीक है इनका ले लीजे रेशियो आपको क्या करना है रेशियो लेना है रेशियो यहाँ पर भी आपको रेशियो लेना है और यहाँ पर भी रेशियो ले लेना है तो प्राइस के रेशियो कितना बनेगा प्राइस के रेशियो एक सवाल आपको डिटेल में बता रहे हैं बाकी फिर जल्दी जल्दी करेंगे, देखे, price के ratio क्या हो जाएगा, दोनों जो है, 5 से कट जाएगे, 5 से इसको काट ये, 9 बार में कटेगा, 5 से इसको काट ये, आपका 10 बार में कटेगा, यानि कि price जो है, 9 से 10 हो गया, ठीक है, ब्या देखे, ब्या खर्चा, ये दोनों आपके 5 से कटेंगे, ये हो जाएगा 20, और ये हो जाएगा कितना, 21, है न, तो जो आपका ब्या है, ब्या है, है न, ब्या है, यानि कि खर्च कितना हो गया, 20 से, 20 से, 21 हो गया, दोस्तों, अब क्या कह रहा है, कि खपत, अब यहाँ पर आपको खपत निकालना है, अगर हम इस फॉर्मूले में देखें, तो खपत क्या होगा, कितना होगा, खपत इक्वल टू, खपत इक्वल टू, ये हो जाएगा, प्राइस को नीचे ले आएगे, यानि ब्याय मतलब कि खर्च, ब्याय अपॉन कीमत, यानि कि प्राइस, प्राइस इतना ही तो होगा, तो खपत अगर हमको चाहिए, यहाँ पर अब हमको क्या चाहिए, खपत चाहिए, तो खपत अगर चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा, BMA price का divide करना पड़ेगा तो BMA price का divide करेंगे कितना आगा 20 में 9 divide कर देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा यह हो जाएगा आपका 20 बटे 9 ठीक है और इधर देखिए इधर भी आपका खपत निकालना है तो B 21 बटे 10 हो जाएगा 200 और 9 का उधर multiply कर देंगे तो यह बन जाएगा आपका 9 दूना 18 1889 हो जाएगा अब यहाँ पर क्या बूला था कि डीजल की खपत को कितना परसेंट कम करेंगे खपत आपको साब साब कम होते दिख रहा है पहले 200 का खपत हो रहा था अब 1889 का खपत हो रहा है खपत में कमी कितनी आ रही है बताइए तो 200 में 1889 घटा ये कितना कमी आ रहा है 89 घटा देंगे यानि कि 11 बचेगा 11 ये 11 किस में से है 200 में से है 200 में 11 की कमी हो गई इसको परसेंट में निकालना है तो percent में निकालने के लिए 100% से multiply कर देंगे ये आ जाएगा आपका खपत में कमी 2.00, 2.00 कटे 11.00 का मतलब होता है 5.5 यानि कि 5.5% आपको खपत कम करनी पड़ेगी तब आप यहाँ पर अपने खर्चे को सिर्फ 5% तक बढ़ा सकते हैं इसमें ऐसे भी सवाल दिये जाते हैं जोस्तों कि जहां पर बोल देगा कि आपको खपत में कितने प्रतिसत की कमी की जाए या कितने प्रतिसत बढ़ाए जाए कि आपका जो व्याय है खर्चा है वो ना बढ़े खर्चा उतने का उतना ही रहा है तो उसको भी उस टाइप के सवालों को भी हम लोग करेंगे आगे चलिए देखते हैं बहुत बहतरीन परसन लेकर आए हैं और यह सारे सवाल आपके प्रिवेसेर के सवाल है बहतरीन सवाल है आगे चलिए देखते हैं बस यह फॉर्मॉला आपको ध्यान में रखना बहुत important फॉर्मॉला है यहीं से सारी चीज़ें आपकी हो जाती है और बहुत सरल तरीका बता रहे है आपको करने का ठीक है ना? दो चीजें दी जाती है तीसरा चीज आपको निकालने के लिए दीए जाता है तीसरा चीज हम इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं आगे बढ़ते हैं अगले प्रस्ण में देखे इस सवाल को कह रहा इसमें, चीनी के मूल में 18 प्रत्षत की व्रिद्धी हो जाती है, किसी उपभोगता को खपत में कितने प्रत्षत की कमी करने पड़ेगी, ताकि ब्याय में कोई परिवर्तन न हो, यानि खर्चा उसका न बढ़े, चीनी का मूल ले तो बढ़ गया, 18% बढ़ गया, 100-11 18 हो गया, लेकिन अब उसको खपत में, यानि कि चीनी कम खरीदना पड़ेगा, ताकि उसके ब्याय में, यानि उसके खर्चे में कोई परिवर्तन न हो, जितना अब खर्च करता था, चीनी में उतना ही तब भी खर्च करेगा, इसका मतलब यह है, चलिए, सवाल को solve करते हैं यहाँ पर price आपको दिया गया है, price कितना दिया गया है, देख लिजे, 18% बढ़ा दे रहा है, तो 18% बढ़ा दे रहा है, यानि कि पहले कितना था, 100 था माल लेते हैं, तो बाद में कितना हो जाएगा, 118, बाद में इसका हम लोग ratio निकाल लेंगे, तो 100 से कितना हो गया, य यह हो जाएगा 50, और 2 से इसको काटेंगे, तो 2, 5, 10, और 2, 9, 18, ठीक है, यह हो जाएगा, यानि कि 50 से 69 हो गया, फिर कह रहा है किसी उभ्योकता कि खापत को कितने प्रतिसत कमी करनी पड़े, ताकि ब्याय में कोई परिवर्तन नहों, अब इस चीज को बड़े ध्यान से स खापत, यानि कि कीमत into खापत, यही तो होता है, अब इसमें कह रहा है कि ब्याय आपका कुछ भी ना हो, ब्याय आपका constant रहे, तो जब ब्याय आपका constant रहेगा, तो यहाँ पर जो price अगर बढ़ेगी, तो खापत को हमको कम करना पड़ेगा, ठीक है, अगर हम यहाँ से खा खापत आपका कितना हो जाएगा, बताइए तो, ब्याय और अपन में price हो जाएगा, ब्याय अपन में price, मने अगर ब्याय constant है, तो खापत और price एक दूसरे के inversely proportional होंगे, है ना, उल्टा अनुपात हो जाएगा, तो अगर हम यहाँ से खापत देखें, खापत, खापत, तो होगा, price आपका 50 से 69 हुआ है, तो खापत आपको 69 से 50 करना पड़ेगा, इस चीज को हमेशा याद रखेगा, कि जब आपका ब्याय constant हो, ब्याय ना बदले, ब्याय में खर्च में कोई कमी न हो, कोई परिवर्तन न हो, कोई चिंजस न हो, तो आपको price और खापत का ratio उल्टा कर देना होता है, price के ratio जो दिया है, खापत के ratio निकालने के लिए उसका उल्टा कर दीजे, आपका answer आजाएगा, अब इसमें कह रहा है, कि खापत में कितने प्रतिसत की कमी, तो खापत भाई बताए कितना हो गया, खापत पहले 69 हो रहा था, अब 50 हो गया, यानि कि कितने की कमी हो गई, तो आप यहाँ पर कहेंगे कि 9 की कमी हो गई, किस पर? 69 पर, 69 पर, 69 की कमी हो गई, इसको percent में बदलना है, तो 100% से क्या कर देंगे? multiply कर देंगे, तो उपर हो गया आपका 900, उपर हो गया आपका 900, और divide में आपको हो जाएगा कितना, यहाँ पे, आपका 59 हो गय तो जलाएगा, एक तीस माने कि 310 हो जाएगा, ना, 310, अब 69 का कितनी बार, 5 बार जाएगा, ठीक है? यहाँ तक ту ठीक है, यहाँ तक तो आ जाएगा, यहाँ पांच बार जाएगा, पांच बार जाएगा, तो 69 पंचे, 6 पंचे 30, 300, और उसमें हम गठा देंगे 5, ठीक है? तो 5 घट ऐंगे, 305 घट, 295 आजाएगा, तो यहाँ पे हुआ 295 घटा दीजे इसको, तो कितना आजाएगा, आपका 15 आजाएगा है, यह आपका कितना आजाएगा, 15 ठीक है, point लगाएंगे यहाँ पे, जीरो हो जाएगा, अब 69 दो, दो बार जाएगा आपका, ठीक है, दो बार, 69, 69, 69, 69, दो बार, फिर और कुछ जाएगा, यानि कि round off करेंगे, तो लगभग आपका कितना आ जाएगा, यह आपका 15 दसमलो, 15 दसमलो 3 आ जाएगा दोस्तों, तो 15 दसमलो 3 इसका correct answer होगा, option number D, यहाँ पे सही answer बन ज कुछ नहीं है, आगे बढ़ते हैं, हम लोग अगले प्रसंद में चले, चलिए देखे इस प्रसंद को, यदि चीनी के मूले में 20% की वृध्धी हो जाती है, और कोई ब्यक्ति अपने खर्च में केवल 8% की ही वृध्धी करना चाहता है, तो उसे अपनी खपत में कितने प ब्रिध्धी हो जाती है, यानि शुरू में कितना होगा, 5 और 20% ब्रिध्धी होगी, यानि 1 बढ़ेगा, यानि कि अब कितना हो जाएगा, पहले 5 था प्राइस, अब कितना होगा, च्छे, 20% बढ़ेगा, क्या रहा है कोई व्यक्ति अपने खर्च में केवल 8% बढ़ाना यानि कि खर्च अब देखिए कितना हो जा रहा है 8% बढ़ेगा 8% की fraction value कितनी होती है 8% की fraction value होती है 4% मतलब 1 बटे 25 तो 8% मतलब 2 बटे 25 काट के चाहे देख सकते हैं आप लोग है 2 बटे 25 हो जाएगा ब्रिध्धी करना चाहता है खर्च बढ़ाना चाहता है यानि कि सुरू में आपका 25 रहा होगा 25 पर 2 बढ़ा देगा तो सुरू में कितना होगा 25 होगा खर्च फिर कितना बढ़ जाएगा 25 से 2 बढ़ जाएगा यानि कि 27 हो जाएगा खर्च कह रहा है इसमें अपने खपत में कितने की कमी करनी पड़ेगी खपत खपत equal to क्या होता है दोस्तों खपत equal to formula खपत equal to where where का मतलब खर्चा है ना खर्च upon price यही तो होता है तो where upon price यानि खर्च upon price करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका खपत आ जाएगा तो खपत निकाल यह कितना होगा where खर्चा upon price 25 बटे 5 कितना हो जाएगा 5 आ जाएगा ratio निकाल लेंगे है ना सभी में ratio ही ले रहा है हम लोग यहाँ पर कितना होगा 27 बटे 6 यहाँ पर कितना हो जाएगा 27 बटे 6 क्रॉस मल्टिप्लाई कर दीजे 6 आपका इधर आके मल्टिप्लाई हो जाएगा तो यह हो जाएगा 30 और यह हो जाएगा आपका 27 ठीक है तो यह आपका खपत का ratio आ गया है तो कह रहा कि खपत में कितने प्रतिसत की कमी हो गया है साब साब दीख रहा है पहले 30 खपत होता था अब 27 खपत हो रहा है यानि कि कमी हो गई खपत में कितने की कमी हो गई 30 में 27 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका 3 कमी हो जाएगा किस से 30 से और इसको percent में बदलने के लिए 100% से multiply कर देंगे दोस्तों आपका answer आजाएगा देखे जीरो से जीरो कट जाएगा आपका उपर हुआ 30, 30 बटे 3 यानि 3 से 3 तो कट ही जाएगा बचा 10 आपका यानि कि 10% तो 10% आपका खपत में कमी करना पड़ेगा option number पहला correct हो जाएगा यहाँ ठीक है सुनीता पेट्रोल पर अतरिक तुरूप से केवल 12% खर्च करना चाहती है same to same वो ऐसा ही सवाल है जैसा हमने पिछला वाला सवाल किया ठीक है price कितना हो जाता है price है न price आपका कितना हो जाता है 19% बढ़ जाता है यानि कि पहले 100 रहा होगा अब 19% बढ़ेगा तो 119 रुपय हो जाएगा ठीक है सुनीता खर्च कितना करना चाहती है 12% बढ़ा के अतरिक तुरूप से यानि 12% बढ़ा के खर्च करना चाहती है तो यहाँ पे आपका हो गया क्या खर्च हो गया खर्च कितना हो जाएगा 12% बढ़ा दीजे, यानि 100 में हम 12% बढ़ाएंगे, 112 हो जाएगा, तो वहाँ खरीदे जाने वाले पेट्रूल की मात्रा, मात्रा का मतलब क्या हुआ, खपत, है ना, खपत, या इसको मात्रा भी कह सकते हैं, तो मात्रा कितना होगा, 100 बटे 100, क्या होता है, खर्च अपान प्राइस, है ना, खर्च कितना हो रहा है, 100, 100 बटे 100 करेंगे, तो एक आ जाएगा, इधर कितना आ जाएगा मात्रा, 112 बटे 119, है ना, खर्च में प्राइस को डिवाइड कर देते हैं, तो मात्रा य हो जाएगा यहां पर अब क्या कर रहा है कितने प्रतिशत की कमी मात्रा में कितने प्रतिशत की कमी तो मात्रा में कितने की कमी हो रही है बताईए तो 119 में 112 घटा देंगे तो 7 की कमी हो रही है किसमें से 119 में से 119 में से % में बदलना है इसको तो 100% से multiply कर देंगे answer आजाएगा, आपको निकटतम पुर्णांक में बताना है तो निकटतम बताने के लिए 119 है ना तो इसको 120 कर लिजे उपर हुआ आपका 700, नीचे हो जाएगा 120, या ना round off में करके बताना है आपको नहीं बताना है, 0 सी 0 कटेगा, कितना आजाएगा यह यह आपका आजाएगा 12, 65 कम हो जाएगा 12 चंग बहततर, यानि कि approximately आपका 6% आजाएगा ठीक है, 6% इसका correct answer होगा, option number second दोस्तों बहुत बहतरीन तरीके से आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी आगे चलते हैं हम लोग, ऐसे ही 2-3 प्रसन अभी और करने वाले हैं जहाँ पर थोड़ा थोड़ा आपको twist देखने को मिले गई हर एक प्रसन में अब इस सवाल को देखे, इसमें थोड़ा सा change आएगा, क्या है? तेल का मूल 20% बढ़ जाता है, 20% का मतलब एक बटा 5 है न, यानि 5 पर एक की वृध्धी तो price कितना हुआ, तेल का price कितना हुआ, पहले 5 था, फिर हो गया 6 यह आपको जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, क्योंकि 20% की value होते हैं, एक बटे 5 बढ़ा रहे हैं, यानि कि plus करेंगे, तो पहले 5 था, अब एक बढ़ गया, यानि कि 5 एक 6 हो जाएगा, ठीक है? चलिए, कह रहा है, इसकी खपत, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? खपत हो जाएगा आपका, खपत क्या हुआ? आठ सही एक बटे 3% तक कम हो जाती है, इसको अगर हम fraction में बदल लें, तो क्या होगा दोस्तों? आठ सही एक बटे 3% की जो fraction value आएगी, एक बटे 12 आजाएगी, यानि सुरू में कितना होगा? 12 और कम कर रहा है, इतने percent कम कर रहा है, यानि एक कम कर देगा, तो पहले खपत 12 हो रहा था, अब कम कर दिया उसने अपना खपत कितना? 12 में एक पर कमी, यानि 12 में एक घटाएंगे तो 11 की 11, अब खपत कितना हो रहा है, 11 हो रहा है, करा इस पर ब्याय कितने प्रिच्छत वृध्धी अथवा कमी हो अब इसमें multiply करना है, क्योंकि खर्च निकाल रहा है हम लोग, ठीक है, यहां कितना हो गए, 11 चंक, कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, तो यहां पर साथ देख पा रहे हैं, कि आपके खर्च में ब्रिध्धी हो रही है, कितने की ब्रिध्धी हो रही है, 60 से 6 हो गया खर्च, यानि कितना ब्रिध्धी हुआ, 6 का, किस पर, 60 पर, परसेंट में निकालना है, 100 परसेंट से multiply, आगे आपका answer, 0 से 0 कटेगा, 6 से 6 कटेगा, बचा 10 परसेंट, यानि 10 परसेंट क्या होगा दोस्तों, 10 परसेंट कमी यह ब्रिध्धी, ब्रिध्धी है ना, option number A होगा, ना कि option number C, कभी-कभी गलती हो जाती है, आप यहाँ व्रिध्धी देख रहे हैं, लगा दिये कमी में, क्योंकि 10 परसेंट इसमें भी दिया गया है, ठीक है, तो ऐसी silly mistakes मत करियेगा, आगे बढ़े हम लोग, चलते हैं अगले परसेंट में, देखेगा इस परसेंट को, इस का मतलब होता है, एक बटे 4, कम हो जा रहा है, यानि एक की कमी, 4 पर एक की कमी, तो पहले कितना रहोगा, 4, अब कितना हो गया, 4 पर एक की कमी, यानि कि 3 हो गया, फिर कह रहा है, इसलिए एक व्यक्ति उतने ही खर्च में, खर्च उसका उतना ही है, 30 kg अधिक चावल खरीद पाता है, खर्च क्या है? आपका constant हो गया, खर्च क्या है? यानि व्याय जो है, constant हो गया, तो जब व्याय आपका constant हो जाता है तो price और खपत एक दूसरे के inversely proportional हो जाता है, यानि कि खपत, है ना? खपत, देखेगा खपत, ठीक है? खपत या फिर अमात्रा इसको कहले हैं हम लोग, खपत कहले या क्वांटिटी कहले, प्राइस 4 से 3 हो गया, तक क्वांटिटी हम अपना बढ़ा सकते हैं, कितना कर देंगे, 3 से 4 कर देंगे, क्योंकि इसमें आपको जो खर्च है, वो न घटाना है न बढ़ाना है, खर्च नहीं घटाना कि एक ब्यक्ति उतने ही खर्च में खर्च तो equal था 30 kg अधिक चावल खरीद पाता है अगर हम quantity की बात करें दोस्तों तो पहले वो 3 unit खरीद पाता था अब वो 4 unit खरीद पा रहा है यहना उतने ही पैसे में तो देखिए कितना बढ़ा है यहां पर कितना अधिक खरीद पा रहा है वो एक unit अधिक खरीद पा रहा है कितना अधिक खरीद पा रहा है एक unit तो ratio में तो एक unit अधिक खरीद पा रहा है लेकिन actual में कितना अधिक खरीद पा रहा है 30 kg अधिक खरीद पा रहा है यहने एक unit की value कितनी हो गई 30 केजी हो गई यहाँ पर अब आपसे क्या बोला है कि यदि खर्च 2400 रुपय है है ना देखे एक यूनिट की वेलू 30 केजी तो यहाँ पर मात्रा कितना हुआ 3 यूनिट की वेलू कितनी हो जाएगी 3 से मल्टिप्ला कर दीजी 30 में यानि कि 90 केजी हो जाएगा तो मात्रा जो है वो 60 केजी अभी भी खरीद पा रहा है यानि वास्त्विकता में originally कितना खरीद पा रहा है वो 90 केजी जी शुरु में चावल का प्रती किलोग्राम वास्त्विक मूर्ण क्या होगा यानि कि हमको price निकालनी है और आपका मात्रा कितना हो गया 90 kg, तो यहाँ पर हो जाएगा 90 तो यह रुपए पर kg में आएगा काटेंगे इसको 0 से 0 9 छकका 54 और 0 यानिकि 60 रुपए पर kg आपका जो answer होगा, option number B हो जाएगा यहाँ पर यह कब कहा है यह वास्तविक मूल है, यानिकि शुरू वाला अगर आपको बाद वाला पूछता तो कमी होने के बाद, तो कमी होने के बाद हम यहाँ से निकालते, ठीक है एक की value 30 ते चार की value कितना हो जाता 120 हो जाता, यानिकि 120 kg वो खरीद पाता, अगर price कम हो जाता तो, ठीक ना तो उमीद करते हैं कि सवाल आपको समझ में आ गया होगा आज की दोस्तों, इस वीडियो में हमने बहुत ही बहतरीन तरीके से सारे सवालों को deal किया, और सभी सवाल आपके अच्छे से समझ में भी आ गया होंगे और इस टाइप के, ये टाइप अगर आपके सवाल में आता है, question एक भी देता है तो आप इस सवाल को आराम से बीना किसी दिक्कत के बहुत ही कम समय में निप्टा पाएंगे मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में ऐसे ही बहतरीन तरीके से सवालों को लेकर उनका concept सीखेंगे, तब तक आप लोग सभी बड़ा लिखाय अच्छे से करते रहेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेकर आप चैनल पर नए हैं तो, चले फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जय हैंद।